नमस्कार दोस्तों, bar to bench academy में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे uttar pradesh rajaswa sanhita 2006 की धारा 72 एवं धारा 73 के विषय में। दोस्तों, धारा 72 में स्थायी अधिवक्ता और अन्य अधिवक्ता का प्रावधान किया गया है, standing counsel and other lawyers. इसकी उपधारा एक कह रही है, राज्य सरकार ऐसी निबंधन और शर्तों पर और ऐसी रीति से जैसी विहित की जाए निम्नलिखित की नियुक्ति कर सकती है। यानी कि सबसे पहली बात यह है कि राज्य सरकार यहां पर नियुक्ति कर रही है अधिवक्ताओं की। अब किन किन की नियुक्ति कर रही है? सबसे पहले इलाहाबाद हाई कोर्ट में और उसकी लखनऊ बेंच में एक या एक से अधिक स्थायी अधिवक्ता राजस्व, ठीक है, one or more standing counsel revenue each at Allahabad high court and Lucknow bench thereof. देखिए, अधिवक्ताओं की नियुक्ति क्यों की जा रही है इस कोर्ट के अंतर्गत? भाई, जो राज्य सरकार है, राज्य सरकार की तरफ से इलाहाबाद हाई कोर्ट और लखनऊ की खंडपीठ में केसेस लड़ने के लिए स्थायी अधिवक्ता राजस्व की नियुक्ति की जा रही है और वो राज्य सरकार देख लेगी कि एक की जरूरत है या एक से अधिक की आवश्यकता है, उसी हिसाब से वो अपॉइंट करेगी। अगला, अगला कह रहे हैं इलाहाबाद और लखनऊ प्रत्येक राजस्व परिषद के लिए एक या एक, एक से अधिक स्थायी अधिवक्ता राजस्व। अब जो राजस्व परिषद है, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, उसमें भी चाहिए, तो इलाहाबाद और लखनऊ में एक एक या एक से अधिक जैसी भी आवश्यकता होगी स्थायी अधिवक्ता राजस्व, उनका अपॉइंटमेंट किया जाएगा। फिर है मंडलीय मुख्यालय के लिए एक या एक से अधिक मंडलीय शासकीय अधिवक्ता राजस्व। आप लोग प्रैक्टिस करते हैं तो आप लोग जानते ही होंगे कि मंडलीय मुख्यालय में ये मंडलीय शासकीय अधिवक्ता राजस्व होते हैं। ऐसे ही आगे दे रहे हैं जिला मुख्यालय के लिए एक जिला शासकीय अधिवक्ता राजस्व और एक या एक से अधिक अपर जिला शासकीय अधिवक्ता राजस्व। तो यहां तक जो है ये राज्य सरकार की बात थी कि राज्य सरकार जिनकी नियुक्ति करेगी इलाहाबाद हाई कोर्ट में और उसकी लखनऊ बेंच में। दूसरा, इलाहाबाद और लखनऊ में प्रत्येक रेवेन्यू बोर्ड के लिए, मंडलीय मुख्यालय पर और जिला मुख्यालय पर, ठीक है। ये जिला मुख्यालय और मंडलीय मुख्यालय वाले जो अधिवक्ता हैं इनसे तो आप परिचित भी होंगे। आगे आते हैं उपधारा 2 पर। उपधारा 2 में कह रहे हैं कलेक्टर ऐसी निबंधन और शर्तों पर और ऐसी रीति से जैसी विहित की जाए प्रत्येक तहसील के लिए 2 से अनधिक पैनल अधिवक्ताओं राजस्व की नियुक्ति कर सकता है। अब अभी तक तो रा-, राज्य सरकार नियुक्त कर रही थी, अब कलेक्टर अपॉइंट कर रहा है। जो जिले का डीएम होता है उसी को कलेक्टर कहते हैं, तो वो कलेक्टर तहसील के लिए अपॉइंट कर सकता है 2 से अनधिक, ठीक है। ये भी राजस्व में ही होंगे और पैनल, पैनल एडवोकेट होती हैं जी।
अगली उपधारा तीन में कह रहे हैं, धारा बासठ की उपधारा दो के उपबंधों के अधीन, उपधारा एक या उपधारा दो के अधीन नियुक्त विधि व्यवसायी किसी लिखित प्राधिकार के बिना किसी ग्राम सभा, ग्राम पंचायत या भूमि प्रबंधक समिति की ओर से किसी न्यायालय या प्राधिकरण जिसके लिए वह इस प्रकार नियुक्त किया गया हो, में अभिवचन या कार्रवाई कर सकते हैं। मतलब क्या है कि जो ये अपॉइंट किए गए एडवोकेट, ये जिस कोर्ट के लिए अपॉइंट किए गए वहाँ पर किसी लिखित प्राधिकार के बिना ग्राम सभा, ग्राम पंचायत और भूमि प्रबंधक समिति की ओर से अभिवचन या कार्रवाई कर सकते हैं, ये बात कह रहे हैं। अगला कह रहे हैं उपधारा चार में कोई ग्राम सभा, ग्राम पंचायत या भूमि प्रबंधक समिति इस धारा के अधीन नियुक्ति किसी व्यक्ति से भिन्न किसी विधि व्यवसायी को कलेक्टर की पूर्व अनुज्ञा के बिना नहीं रखेगी। मतलब जो गाँव की ग्राम सभा है, ग्राम पंचायत है और भूमि प्रबंधक समिति है, जो ये एडवोकेट अपॉइंट किए जाएँगे राज्य सरकार द्वारा और कलेक्टर के द्वारा, इनसे भिन्न किसी एडवोकेट को अपॉइंट नहीं करेगी कलेक्टर की बिना परमिशन के। यानी कि कोई ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, भूमि प्रबंधक समिति इन एडवोकेट्स के अलावा किसी दूसरे एडवोकेट को कलेक्टर की बिना परमिशन के अपॉइंट नहीं कर पाएगी। आगे उपधारा पाँच कह रहे हैं, न्यायालय फीस अधिनियम 1870 यानी कि कोर्ट फीस एक्ट 1870 में अंतर्विष्ट किसी बात के होते हुए भी इस धारा के अधीन नियुक्त किसी विधि व्यवसायी द्वारा दाखिल किसी वकालतनामा या हाजिरी के ज्ञापन पर कोई न्यायालय फीस संदेह नहीं होगी। No court fee shall payable on any vakalatnama और मेमो ऑफ अपीयरेंस फाइल्ड। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है, इसे आप ध्यान रखिएगा कि इसमें कोई कोर्ट फीस देनी नहीं होगी, ना तो वकालतनामा पे और ना मेमो ऑफ अपीयरेंस पे। आगे आते हैं उपधारा छह पर। इसमें कह रहे हैं इस धारा के अधीन नियुक्त विधि व्यवसायी किसी ग्राम सभा, ग्राम पंचायत या भूमि प्रबंधक समिति के विरुद्ध ऐसे किसी न्यायालय जिसमें वह नियुक्त किया गया है के समक्ष अभिवचन या कार्रवाई करने के लिए सक्षम नहीं होंगे। अब सीधी सी बात है कि जो एडवोकेट अपॉइंट किया गया सरकार द्वारा, कलेक्टर द्वारा किसी ग्राम सभा के लिए या ग्राम पंचायत के लिए या भूमि प्रबंधक समिति के लिए, तो उसके विरुद्ध वो केस कैसे लड़ सकता है? जिस न्यायालय में वो उनकी तरफ से केस लड़ने के लिए अपॉइंट किया गया है उसी न्यायालय में वो उनके विरुद्ध तो केस लड़ नहीं सकता। तो यही बात कह रहे हैं कि इस धारा के अधीन नियुक्त विधि व्यवसायी किसी ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, भूमि प्रबंधक समिति के विरुद्ध ऐसे किसी न्यायालय में जिसमें वह नियुक्त किया गया हो के समक्ष अभिवचन या कार्रवाई करने के लिए सक्षम नहीं होंगे।
ये तो सीधी सी बात है। आगे आते हैं उपधारा सात पर। इसमें कह रहे हैं राज्य सरकार गजट में अधिसूचना द्वारा इस संहिता या उसके द्वारा निर्मित अधिनियमों के अधीन ग्राम पंचायत, ग्राम सभा या भूमि प्रबंधक समिति द्वारा या उनके विरुद्ध दाखिल प्रकरणों की निगरानी और नियुक्त नामिका अधिवक्ताओं के निष्पादन आधारित वार्षिक मूल्यांकन तथा उपर्युक्त प्रयोजन के लिए किसी विधि अधिकारी की नियुक्ति के लिए भी निर्देश जारी कर सकती है। ये आप इंग्लिश में देख लीजिए, इंग्लिश से और क्लियर हो जाएगा। The state government may by notification in the gazette issue any direction for monitoring of cases filed by or against gram panchayat, gram sabha और भूमि प्रबंधक समिति and for performance based annual appraisal of panel advocates appointed under this code or the enactments repealed by it and also for appointing any law officer for the aforesaid purpose. तो इसमें क्या कहना चाह रहे हैं कि the state government may issue any direction for monitoring of cases filed by or against, यानी कि जो ग्राम पंचायत, ग्राम सभा, भूमि प्रबंधक समिति के द्वारा या उनके खिलाफ जो भी केसेस फाइल किए जाएंगे उनकी मॉनिटरिंग के लिए स्टेट गवर्नमेंट डायरेक्शन इशू कर सकती है। और जो पैनल एडवोकेट हैं जो अपॉइंट किए गए हैं उनका परफॉर्मेंस बेस्ड एनुअल अप्रेजल तैयार किया जाएगा, उनका परफॉर्मेंस देखा जाएगा कि उनका परफॉर्मेंस कैसा रहा, कितने केसेस में जीते, कितने में हारे, कैसे लड़े, तो उनका परफॉर्मेंस बेस्ड एनुअल अप्रेजल, ठीक है। और इस काम के लिए किसी लॉ ऑफिसर को भी अपॉइंट किया जा सकता है, ये बात कह रहे हैं। तो दोस्तों ये जो हमने धारा बहत्तर पढ़ी, इसमें टोटल सात उपधाराएं हैं। पहली उपधारा में तो ये बता रहे हैं कि जो स्थायी अधिवक्ता और अन्य अधिवक्ता हैं तो राज्य सरकार किन किन की नियुक्ति कर सकती है, ये बात कह रहे हैं पहली उपधारा में। तो पहली उपधारा में आपने पढ़ा कि इलाहाबाद हाईकोर्ट के लिए, लखनऊ की खंडपीठ के लिए अपॉइंट करेंगे, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के लिए एडवोकेट अपॉइंट करेंगे और मंडलीय मुख्यालय और जिला मुख्यालय के लिए अपॉइंट करेंगे। ये चार इसमें आ गए उपधारा एक में। उपधारा दो में कलेक्टर अपॉइंट कर सकता है प्रत्येक तहसील के लिए, ठीक है। और उपधारा चार में आपने ये पढ़ा कि कोई ग्राम सभा, ग्राम पंचायत या भूमि प्रबंधक समिति अगर इन अपॉइंटेड एडवोकेट्स के अलावा किसी लीगल प्रैक्टिशनर को अपॉइंट करना चाहती है तो कलेक्टर की परमिशन के परमिशन से ही करेगी, कलेक्टर की परमिशन के बिना नहीं कर सकती। उपधारा पांच में आपने पढ़ा कि किसी वकालतनामे पे और हाजिरी के ज्ञापन पे कोई न्यायालय फीस पे नहीं करनी पड़ेगी। फिर उपधारा छह में आपने पढ़ा कि जो अपॉइंटेड एडवोकेट्स हैं जो कि किसी कोर्ट में ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, भूमि प्रबंधक समिति के लिए केस लड़ेंगे, वह उसी कोर्ट में उनके खिलाफ केस नहीं लड़ सकते, ठीक है। और धारा सात में परफॉर्मेंस बेस्ड एनुअल अप्रेजल की बात की जा रही है कि जो पैनल एडवोकेट्स हैं उनका परफॉर्मेंस बेस्ड एनुअल अप्रेजल तैयार किया जाएगा और इस काम के लिए कोई लॉ ऑफिसर भी अपॉइंट किया जा सकता है। आगे आते हैं दोस्तों धारा तिहत्तर पर। धारा तिहत्तर ग्राम पंचायत के प्रतिनिधित्व का प्रावधान करती है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ ग्राम पंचायत।
पहले इसको बेयर एक्ट से पढ़ लेते हैं। इसकी उपधारा एक में कह रहे हैं कि इस संहिता के अधीन किसी वाद या अन्य कार्रवाइयों में ग्राम सभा का प्रतिनिधित्व निम्नलिखित द्वारा किया जाएगा। यानी कि जो ग्राम सभा का प्रतिनिधित्व है बाद में और कार्रवाइयों में, सूट्स में और प्रोसीडिंग्स में, वो इन लोगों के द्वारा किया जाएगा। पहला कह रहे हैं सिविल न्यायालय में या कलेक्टर के समक्ष कार्रवाइयों में जिला सरकारी अधिवक्ता राजस्व, यानी कि अगर कलेक्टर के समक्ष कोई प्रोसीडिंग हो रही है या सिविल कोर्ट में हो रही है तो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट काउंसिल रेवेन्यू। अगला कह रहे हैं आयुक्त के समक्ष कार्रवाइयों में मंडलीय सरकारी अधिवक्ता राजस्व। भाई अगर कमिश्नर के समक्ष कोई केस है तो जो मंडल का जो अपॉइंटेड है डिविजनल गवर्नमेंट काउंसिल रेवेन्यू वो देखेगा। आगे कह रहे हैं राजस्व परिषद या उच्च न्यायालय के समक्ष कार्रवाइयों में यथास्थिति लखनऊ या इलाहाबाद के अलग अलग स्थायी अधिवक्ता। भाई राजस्व परिषद या हाईकोर्ट मान लीजिए इलाहाबाद का केस है तो जो इलाहाबाद के लिए अपॉइंट हुआ है और इलाहाबाद की बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के लिए अपॉइंट हुआ है वो देखेगा, और लखनऊ का मैटर है तो जो लखनऊ की बेंच का जो अपॉइंट हुआ है वो देखेगा। आगे उपधारा दो में कह रहे हैं इस अध्याय में कोई बात राज्य सरकार या कलेक्टर को ऐसे वाद या कार्रवाई के संचालन के लिए जिसमें ग्राम सभा पक्षकार हो, ऐसे निबंधन और शर्तों पर जो विहित की जाए विशेष अधिवक्ता नियुक्त करने से प्रभावित नहीं करेगी। यानी कि राज्य सरकार और कलेक्टर अगर चाहें तो वाद या कार्रवाई के संचालन के लिए जिसमें ग्राम सभा पक्षकार है विशेष अधिवक्ता अपॉइंट कर सकते हैं। ठीक है, स्पेशल काउंसिल अपॉइंट कर सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि उत्तर प्रदेश एचजेएस परीक्षा की डेट आ गई है, U.P. एचजेएस प्री की। तो कई सब्सक्राइबर्स रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर डेट आ गई है, आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो डाल के कोर्स कवर करा दीजिए, जैसे कि भाई मनोज कुमार दुबे और क्षत्रिय गिरी जी। तो मैं अपनी तरफ से भाई पूरा प्रयास कर रहा हूं कि जल्दी से जल्दी आपका कोर्स कवर करा सकूं। आप लोग भी वीडियोस को बार-बार सुनिए और अच्छे से तैयारी कीजिए, और जब सेलेक्ट हो जाए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।